Hello students, कैसे हैं आप सब। मैं kushal sharma, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल kushal classes. तो देखिए, आज हम सेवन्थ क्लास के prachi publication बुक में से सेवन पॉइंट थ्री एक्सरसाइज को करने वाले हैं। होपफुली आपको पहली दो एक्सरसाइजेस काफ़ी अच्छे तरीके से समझ आई होंगे। फिर भी अगर किसी तरह का डाउट रहा है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, उसका सोल्यूशन नेक्स्ट वीडियोज़ में कर दिया जाएगा। सो, आज की इस वीडियो में हम ट्रायंगल में कुछ इनइक्वलिटी से रिलेटेड पैटर्न पर काम करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं थर्ड एक्सरसाइज। देखिए seven point three first question, M C Q based question क्या है। In a triangle A B C, angle A, angle B, angle C हमें गिवन है। The shortest and the longest sides of the triangle are respectively. तो देखिए, इसको करवाने से पहले मैं एक सिंपल सा लॉजिक बताता हूँ आपको। आपको क्या ध्यान रखना है। मान लीजिए जैसे इसी का एग्जाम्पल लेते हैं, एक एंगल हमें हंड्रेड डिग्री का गिवन है, ठीक है, इस फिगर पर मत जाना, और एक थर्टी डिग्री का और एक फिफ्टी डिग्री का गिवन है, ठीक है। सो आपको यहाँ पर क्या ध्यान रखना है कि जो सबसे बड़ा एंगल है उसकी अपोजिट जो साइड होगी वो भी सबसे क्या होगी, बिगर होगी, ठीक है। और जो सबसे छोटा एंगल है उसके सबसे अपोजिट जो साइड है वो सब साइड्स में क्या होगी, स्मॉलर होगी, ओके। और जो मिडल एंगल है, जो ना सबसे छोटा है ना सबसे बड़ा है, उसकी अपोजिट साइड क्या होगी एक्चुअल में, वो भी लेंथ वाइज मिडल ही होगी इन स्मॉलर और बिगर के कंपैरिजन में, ठीक है। तो ये सिर्फ एंगल के अपोजिट साइड पर काम नहीं करता, ये साइड के अपोजिट एंगल पर भी काम करता है। That means कि अगर सबसे बड़ी साइड है तो उसके अपोजिट जो एंगल होगा वो भी सबसे बड़ा होगा, सबसे छोटी साइड के अपोजिट एंगल भी सबसे छोटा होगा, ठीक है। और जो मिडल साइड है उसके अपोजिट एंगल भी सबसे क्या होगा, मिडल ही होगा। आपको ये लॉजिक ध्यान रखना है, ठीक है। सो अब ये देखिए, इस फिगर के अकॉर्डिंगली हमने इनको नेम और दे देना है। एंगल ए हंड्रेड डिग्री का है, एंगल बी थर्टी डिग्री का है, एंगल सी फिफ्टी डिग्री का है। तो इन्होंने एक तो सबसे देखिए शॉर्टेस्ट साइड पूछी है, साइड ऑफ the triangle, तो सबसे छोटा एंगल ढूंढना है हमें। सबसे छोटा एंगल कौन है, बी। तो बी के बिल्कुल अपोजिट साइड कौन सी है, ये ए सी है, है ना। तो ए सी स्टार्टिंग में कहाँ है, दो जगह है देखिए, तो यानी कि आंसर सी या डी में से एक होने वाला है। फिर उसने लॉन्गेस्ट साइड भी पूछी है, तो सबसे बड़ा एंगल ढूंढेंगे, सौ है, सौ से बिल्कुल अपोजिट कौन है, ए सी साइड है, है ना, सॉरी ए सी बोल रहा हूँ, बी सी साइड है, तो बी सी यहाँ पर इसमें आए हुए हैं, ठीक है। तो that means कि option D is the right option. Clear. अगर आपको फिगर नहीं बनाना है तो आपको सिंपल सिंपल सा तरीका बताता हूँ। देखिए, अगर आप ए एंगल की बात करेंगे तो ए को यहाँ पर छिपा लीजिए, आपको क्या नज़र आ रहा है, बी सी। तो that means कि ए, ए के ऑपोजिट जो साइड होगी वो क्या होगी, बी सी होगी। क्लियर। अगर आपको बी एंगल के ऑपोजिट साइड पता करनी है तो आप क्या कीजिए, बी को छिपा लीजिए, बी को छोड़ के आपको क्या बच गया, ए सी बच गया, तो ए सी साइड उसके ऑपोजिट साइड होगी। Clear. In the same way अगर आपको सी के ऑपोजिट साइड पता करनी है तो आप क्या बोल देंगे, सी को छोड़कर कौन से लेटर्स बन गए, ए बी, तो ए बी साइड जो है वो सी के ऑपोजिट साइड है। क्लियर। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए, in the given figure triangle D E F, हमें तीन साइड्स दे रखी हैं, D E, E F, F D, ठीक है। Which of the following is the smallest angle. तो मैंने अभी अभी थोड़ी देर पहले इस फिगर से रिलेटेड बात बताई थी, भाई एंगल के अपोजिट साइड और साइड के अपोजिट एंगल में सेम रिलेशन होती है, है ना। सबसे बड़ा एंगल के अपोजिट साइड भी सबसे बड़ी है, सबसे बड़ी साइड के अपोजिट एंगल भी सबसे बड़ा है। सेम चीज़ छोटे वाले के साथ होता है। तो फिलहाल इन्होंने स्मॉलेस्ट एंगल पूछा है तो हम साइड भी स्मॉलेस्ट छाटेंगे। तो देखिए दस, छः और आठ में सबसे छोटी साइड कौन सी है। अब देखिए ट्रायंगल क्या बोला था इन्होंने, डी ई एफ बोला था, ठीक है। तो डी ई एफ में सबसे छोटी साइड कौन सी है, डी ई है। तो हम क्या करते हैं, हम डी ई को छिपा लेते हैं। तो देखिए हमारे पास क्या बच गया, एफ, यानी कि एफ उसके अपोजिट एंगल होगा। जैसे एंगल के अपोजिट साइड निकाले थे, वैसे साइड के अपोजिट एंगल निकालने का भी वही तरीका है। तो एफ एंगल एक्चुअल में सबसे छोटा एंगल होगा, यानी कि ऑप्शन बी। क्लियर। अगर आप फिगर नहीं बनाना चाहते तो ये वाला तरीका बहुत बेटर है। ओके, तो ये था हमारा फर्स्ट का सेकंड पार्ट। चलिए थर्ड करते हैं। ये कहता है which of the following can be the possible length of a triangle. एक ट्रायंगल की पॉसिबल लेंथ क्या हो सकती है। देखिए अब मैं आपको इनइक्वलिटी के एक पैटर्न बताऊंगा, आपको क्या ध्यान रखना है कि मान लीजिए हमारे पास कोई ट्रायंगल है और ट्रायंगल की तीन साइड्स हैं, ए बी सी बोल देता हूँ मैं, ठीक है। मैं एंगल्स को नाम नहीं दे रहा, एंगल्स को मैं कैपिटल का नाम दूंगा अगर देना होगा तो, ठीक है। मैं साइड्स को नाम दे रहा हूँ जो कि स्मॉल लेटर्स में है। अब आपको क्या ध्यान रखना है ट्रायंगल में कि जब भी हम किन्हीं दो साइड्स को ऐड करेंगे ना, हमेशा उसका एडिशन तीसरी साइड से क्या आना चाहिए, बड़ा आना चाहिए, ठीक है। ये किसी एक पेयर पे काम नहीं करता, ये सब पे काम करता है। मान लीजिए मैं बी और सी को आपस में ऐड करूं तो उसका एडिशन ए से बड़ा आना चाहिए, सी और ए का एडिशन अगर मैं करता हूं तो उसका एडिशन बी से बड़ा आना चाहिए, ठीक है। हर पॉसिबिलिटी में किन्हीं दो का एडिशन तीसरी से क्या आना चाहिए, बड़ा आना चाहिए। तो जैसे एडिशन से रिलेटेड प्रॉपर्टी है, बिल्कुल वैसे ही सब्ट्रैक्शन से रिलेटेड भी प्रॉपर्टी है कि आप किन्हीं भी दो साइड को सब्ट्रैक्ट करें तो तीसरी साइड से जो रिजल्ट है, सब्ट्रैक्शन का रिजल्ट, वो तीसरी साइड से छोटा होना चाहिए। देखिए एडिशन तो बड़ा होना चाहिए तीसरी साइड से, लेकिन जो सब्ट्रैक्शन है वो छोटा होना चाहिए, क्योंकि चीज़ें सब्ट्रैक्ट करके रिजल्ट छोटा आता है ना। आप इस तरीके से ध्यान रख सकते हैं। तो अगर आप बी में से सी को घटाएं तो ए में से छोटा होना चाहिए, सी में से बी ए को घटाएं तो रिजल्ट बी से छोटा होना चाहिए। तो सब्ट्रैक्शन में आपको ये देखना है कि रिजल्ट तीसरी से छोटा आए किन्हीं दो का, और एडिशन में क्या देखना है, किन्हीं दो का एडिशन तीसरी से क्या आए, बड़ा आए। ठीक है, तो अब यहाँ हमें कुछ ऐसा ही पैटर्न देखना है। आप इस चीज़ का ध्यान रखना, कभी भी किन्हीं भी दो साइड का एडिशन तीसरी साइड के इक्वल नहीं आना चाहिए। इक्वल कब आएगा पता है? जब तीन पॉइंट क्या हो, एक ही लाइन पर हो। मान लीजिए ए बी सी तीनों पॉइंट एक लाइन पर है, ए बी मान लीजिए पाँच है और बी सी जो है वो तीन सेंटीमीटर है, तो टोटल जो ए सी होगी वो कितनी हो जाएगी, आठ सेंटीमीटर नहीं हो जाएगी, है ना। यानी कि पाँच प्लस तीन इस आठ के इक्वल। तो अगर किन्हीं दो साइड का एडिशन तीसरी के इक्वल आता है तो ये पहचान है कि वहाँ ट्रायंगल नहीं बन रहा है, वहाँ तीनों के तीनों पॉइंट एक लाइन पर लाई कर रहे हैं। ठीक है, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। तो देखिए फर्स्ट पार्ट में हमें क्या देखना है कि तीनों की तीनों साइड फिलहाल यहाँ पर इक्वल है, है ना। तो आप यहाँ पर तीन अलग अलग एडिशन करके दिखाने के बजाय एक ही दिखा सकते हैं। हेयर यहाँ पहले आप बता सकते हैं गिवन साइड्स are, इसको मैं रफ कर रहा हूँ। तो ये छोटी छोटी जो बातें हैं वो आपको ध्यान रखनी होती हैं। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले आप क्या बताएंगे, गिवन साइड्स are क्या क्या है, three point nine comma three point nine comma three point nine. Here आपको कोई ऐसा पेयर ढूंढना है जिसका एडिशन तीसरी साइड से बड़ा ना हो, ठीक है, या डिफरेंस तीसरी साइड से छोटा ना हो। अगर ऐसा नहीं मिलता है कोई भी पेयर तो हम कहेंगे कि भाई हाँ, वहाँ पर इन तीनों साइड की हेल्प से एक ट्रायंगल बन सकता है। लेकिन अगर कोई ऐसा पेयर मिल जाता हमें तो हम कहेंगे कि भाई यहाँ पर ट्रायंगल पॉसिबल नहीं होगा। क्लियर? सो देखते हैं यहाँ पर देखिए कोई भी पेयर ऐसा लग नहीं रहा। यहाँ तो हम नोटिस कर रहे हैं भाई इन तीन दोनों किन्हीं भी दो का एडिशन करते हैं तो वो एक्चुअल में तीसरी से बड़ा ही रिजल्ट हमें दे रहा है। तो हम कहेंगे therefore three point nine, three point nine and three point nine are lengths of a triangle, कि ये एक ट्राइंगल की लेंथ है, पॉसिबल लेंथ्स हैं। ठीक है, हमें कोई ऐसा पेयर उठाना था जो नहीं हो। ओके, चलिए यहाँ देखते हैं, आ, ये चीज़ तो हमें लिखनी ही है, गिवन साइड्स are क्या हैं, twenty one, twenty two, forty three. अब यहाँ आप देखिए, हमेशा एडिशन से रिलेटेड एक सिंपल सी टिप देता हूँ। जब भी आप एडिशन से रिलेटेड प्रॉपर्टी चेक करें तो दो छोटे नंबर्स को उठाओ, सिर्फ सिर्फ दो छोटे नंबर्स को, और उनका एडिशन देख लो क्या तीसरे से बड़ा है। अगर बड़ा है तो तो that means कि वहाँ पर जो एडिशन से रिलेटेड प्रॉपर्टी है वो सेटिस्फाई करेगी और वो ट्रायंगल्स पॉसिबल हो सकते हैं। और सब्ट्रैक्शन से रिलेटेड काम करना है तो दो बड़ी साइड्स को पिक करो, उनका डिफरेंस निकालो और उस डिफरेंस को फिर तीसरी छोटी वाली साइड से चेक करो कि क्या छोटा है। अगर छोटा है तो ट्रायंगल्स की ये साइड्स हो सकती हैं, वरना नहीं होंगी। ठीक है, तो फिलहाल हम एडिशन से रिलेटेड ट्राई कर रहे हैं। तो हमने नोटिस किया भाई देखो इक्कीस और बाईस का जब एडिशन करते हैं तो वो तो एक्चुअल में हमारे पास तैंतालीस के इक्वल आता है, है ना। जबकि हमें तो क्या देखना है कि क्या इनका एडिशन तैंतालीस से बिगर है। एक्चुअल में बिगर नहीं है तो हम उसको इस तरह से कांटा लगा के दिखा देंगे कि इन दोनों का एडिशन थर्ड साइड से बिगर नहीं है, this is not greater than का साइन है ये। ठीक है, सो हम बोलेंगे therefore twenty one, twenty two and forty three are not lengths of a triangle, कि ये किसी ट्रायंगल की लेंथ नहीं है। क्लियर? चलिए थर्ड थर्ड में क्या क्या है, फाइव सेवन नाइन, ये तो लग रही है I think मुझे, given sides are five seven nine. तो यहाँ पर हम किन्हीं भी दो छोटी साइड्स का एडिशन करें तो देखिए ये हमारे पास नौ से बड़ा आ रहा है, तो हम बोल सकते हैं therefore five seven and nine are, वही लाइन लिख दीजिएगा दोबारा, लेंथ ऑफ ए ट्राइंगल। ठीक है, आगे पीछे शिफ्ट हो गया थोड़ा, चलिए आ जाएगा, हाँ ये रहा। चलिए ठीक है, इसके आगे की लाइन आप लिख लेना। देखिए फोर्थ क्या है, टू टेन एंड फिफ्टीन, ये नहीं लग रहा है मेरे को क्योंकि टू और टेन का जो एडिशन है वो देखिए फिफ्टीन से छोटा आ रहा है, टू टेन एंड फिफ्टीन। तो यहाँ हम क्या दिखा सकते हैं, here to and ten का जो एडिशन है वो फिफ्टीन से ग्रेटर नहीं है, है ना। तो हम बोल सकते हैं therefore two, ten and fifteen are not length of a triangle. Clear. चलिए फिफ्थ पार्ट करते हैं। क्या है, three four five. Three four five तो लग रहा है, एक्चुअल में ये तो पाइथागोरन ट्रिपलेट भी है। देखिए given sides are, sorry for background noise, three four and five. So यहाँ पर दो छोटी साइड्स का एडिशन किया तो देखिए बिगर बड़ी साइड से आ रहा है, है ना। तो हम बोल सकते हैं therefore three four and five are possible lengths of a triangle. ठीक है, फर्स्ट वाली। चलिए लास्ट पार्ट करते हैं, टू फाइव सेवन। ये टू फाइव सेवन हमारे सेकंड पार्ट जैसा हो गया कि इन दो छोटे का एडिशन तीसरी के इक्वल आ रहा है, है ना। चलिए कर देते हैं। क्या है, given sides are two five seven, और यहाँ पर हमने नोटिस किया दो और पाँच का एडिशन सात से बड़ा नहीं आ रहा है, है ना। तो हम बोल देंगे therefore two five and seven are not length of a triangle. Clear? Hopefully ये क्वेश्चन समझ आया होगा आपको। ठीक है, चलिए थर्ड क्वेश्चन करते हैं। P is a point in the interior of the triangle A B C as shown in the figure. State whether the following statement is are true or false. ठीक है, चेक करते हैं कि हमें ए पी और पी बी का एडिशन चेक करना है, क्या ये ए बी से बिगर है? बिल्कुल है। ये अच्छा लेस दे रखा है, सॉरी सॉरी सॉरी, यहाँ पर देखिए लेस गिवन है, है ना, तो ये फॉल्स स्टेटमेंट हो जाएगी। या इसमें तो हमें एक्स्ट्रा कुछ बताने की जरूरत है नहीं, आप डायरेक्टली यहाँ पर फॉल्स बता सकते हैं कि एक फॉल्स स्टेटमेंट है, क्योंकि आपको बता रखा है एडिशन जो है, एडिशन हमेशा क्या होना चाहिए, बिगर होना चाहिए। ठीक है, अगर यहाँ पे बिगर का साइन होता तो ये ट्रू स्टेटमेंट हो जाती, लेकिन ये लेस देन का साइन है। ठीक है, फिर से ए पी और पी सी, ए पी और पी सी का एडिशन क्या ए सी से बिगर है? बिल्कुल बिगर है, बिगर का साइन दे रखा है, that means कि ये एक ट्रू स्टेटमेंट है। क्लियर? चलिए थर्ड पार्ट क्या है, B P and P C का एडिशन बी सी के एक्चुअल में बिगर होना चाहिए था। फिर से ग्रेटर का साइन है तो यहाँ पे ग्रेटर का सॉरी प्लस का साइन है तो ग्रेटर का साइन होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर इक्वल गिवन है, इक्वल तो पॉसिबल ही नहीं है। ट्राइंगल में तो हमेशा दो साइड्स का एडिशन तीसरी साइड से क्या होता है, बिगर होता है, है ना। तो ये भी एक फॉल्स स्टेटमेंट है। ये तो जस्ट सिंपल सा फिगर देखकर एक ट्रू फॉल्स वाला क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट करते हैं फोर्थ क्वेश्चन क्या है। In the given figure P is the point on the side B C, B C पर एक कोई P point है, ठीक है। Complete each of the following statement using the equal sign, less than sign, greater than sign. Okay, let's see. A P, देखिए दो साइड का एडिशन हमेशा तीसरी साइड से क्या होना चाहिए, बिगर होना चाहिए, तो दो एडिशन की तरफ बिगर का साइन हो गया, तो यहाँ पर तो यही लगना पड़ेगा, यहाँ पर आपको और कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है। क्लियर। फिर ए सी और पी सी, इन दोनों का एडिशन भी यहाँ हमारे पास ए पी से बिगर ही आने वाला है, क्योंकि ट्रायंगल में आप नोटिस करेंगे, देखिए ए सी और पी सी इन दोनों का एडिशन इस ए पी थर्ड साइड से तो बड़ा ही आएगा ना, वही। अब लास्ट वाले में एक्स्ट्रा सिचुएशन हमें गिवन है, तो अब ऐसा करते हैं, देखिए थर्ड पार्ट के लिए हम ये लेकर चलेंगे, इसको इक्वेशन वन, इसको इक्वेशन टू बोल देते हैं, और हम करेंगे एडिंग वन एंड टू। तो जब हम दो इक्वेशंस को ऐड करते हैं तो उसी तरह से हम इन इक्वेशंस को भी लेफ्ट वाले को लेफ्ट में ऐड करते हैं और राइट वाले को राइट में ऐड करते हैं। तो देखिए ये ए पी ए पी आपस में ऐड होंगे और फिर दोनों के बीच में ये सेम साइन है तो यहाँ पर भी ये सेम साइन चलेगा, और फिर राइट हैंड साइड वाले आपस में ऐड होंगे, तो क्या बन जाएगा A B plus B P plus A C plus P C, ठीक है। तो अब ये देखिए A P plus A P two A P हो जाएगा, लेस देन का साइन है, A B plus B P plus इस पी सी को मैं पहले लिख लेता हूँ, ठीक है, और ए सी को लास्ट में लिख लिया, या इनको आगे पीछे लिख लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, हमें एडजस्टमेंट करनी है। अब ये देखिए बी पी में, फिगर में बी पी में अगर मैं पी सी को ऐड कर दूं तो क्या ये कंप्लीट बी सी साइड नहीं बन जाएगी, है ना। यानी कि इन दोनों को अगर हम ऐड कर दें तो ये किसके इक्वल बन रही है, बी सी के इक्वल बन रहा है, और ये ए सी है। अब ये देखिए लेफ्ट साइड में टू मल्टीप्लाई कर रहा है तो दूसरी तरफ आकर वो क्या करेगा, डिवाइड करेगा और पूरी राइट हैंड साइड को, तो मैंने ब्रैकेट में ले ली राइट हैंड साइड, तो A B plus A C को मैंने पहले लिख लिया, बी सी को बाद में लिख लिया। क्यों? क्योंकि जो प्रूव करना था उसमें देखो बी सी लास्ट में था और ए सी पहले था, बस यही रीज़न था। तो ये देखिए ये A P as it is बन गया, हाफ ऑफ ये जो ब्रैकेट है वो भी एज it is बन गया, है ना। तो that means in दोनों के बीच में ये जो साइन है वही साइन यहाँ भी आना चाहिए, सो लेस देन का साइन हमारे पास आ रहा है।
ठीक है, तो ये था हमारा फोर्थ क्वेश्चन। चलिए फिफ्थ क्वेश्चन करते हैं। क्या है, in the given figure which of the following paths can the is the shortest. देखते हैं, D to A direct, D to A हमारे पास ये गिवन है, ओके। फिर D to A via C, कि डी से ए की तरफ आना है लेकिन सी से होते हुए, तो इसका ये मतलब है पहले वो डी से सी की तरफ जाएगा और फिर सी से वो ए की तरफ आ रहा है, ठीक है। तो एक पाथ ये हुआ, और फर्स्ट पार्ट में क्या बोल रहा था, वो डायरेक्ट ए से सी की तरफ आ रहा है इधर, ओके। और थर्ड पार्ट में क्या बोला गया है, D to A via B, तो देखिए वाया बी यानी कि डी से पहले वो बी की तरफ जाएगा, बी तक पहुंच गया, फिर बी से वो ए की तरफ आएगा, फिर जाकर वो ए तक पहुंचेगा। तो अब से एक सिंपल सा लॉजिक है। <clears throat> तो यहाँ पर देखिए सारा कंपैरिजन का खेल है, आप डायरेक्टली फिगर के अकॉर्डिंगली बता सकते हैं या कंपेयर करके भी बता सकते हैं। देखिए कैसे कंपेयर करके, वैसे ज़रूरत तो नहीं है, आप डायरेक्ट भी हिंट ले सकते हैं कि देखिए एक तो हम डी से ए की तरफ सीधे चले और एक हम कहीं घूमते फिरते हुए जब आते हैं। नॉर्मली हम जैसे स्कूल स्टूडेंट्स नहीं होते, क्लास के बीच में जब आपको पानी पीने के लिए जाना होता है तो जाते वक्त तो आप बिल्कुल स्ट्रेट पानी पीने के लिए जाते हैं, लेकिन जब आने की बात होती है तो घूमते फिरते कुछ अपनी कई क्लासेस में जाकर कोई काम निपटा के आना, किसी से पेंसिल लेके आना, किसी से पेन लेके आना, किसी से स्केल लेके आना, है ना, सभी क्लासेस में घूमते फिरते धीरे धीरे आते हैं। तो वैसे ही काम है, पानी पीने के लिए जब जाते हैं तो वो सबसे शॉर्टेस्ट है, लेकिन जब वापस आते हैं तो एक लंबे रास्ते से आ, आप आते हैं ताकि थोड़ा सा कम टाइम, सॉरी मतलब कम देर क्लास में रहना पड़े, है ना, और ज़्यादा टाइम जो हम बाहर बिता लें। तो वैसे ये है। तो आपने नोटिस किया भाई डी से ए की तरफ जो है अगर हम डायरेक्ट चलेंगे तो वो एक शॉर्टेस्ट रास्ता होगा, यानी कि इसका फर्स्ट आंसर जो है वो सही आंसर होगा। क्लियर? ये था हमारा फिफ्थ क्वेश्चन। ये एक्सरसाइज में ये इनइक्वलिटी से रिलेटेड ही था, मैंने स्टार्टिंग में बताया भी था, छोटे छोटे क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट करते हैं। O is the point in the exterior of the triangle A B C. इन्होंने ट्रायंगल बना नहीं रखा तो हम बना देते हैं। देखिए कि भाई ए बी सी एक ट्रायंगल है, ए बी सी, और ये कह रहा है कि ओ कोई एक्सटीरियर पॉइंट है। चलिए हमने भी मान लिया। What symbol greater than less than equal to will you use to complete the statement O A और ओ बी का एडिशन ए बी से क्या होना चाहिए? ऑब्वियसली बात है एडिशन तो ग्रेटर ही होना चाहिए। तो ऐसा करते हैं कि यहाँ पर ओ ए और ओ बी, तो देखिए ओ ए and then O A and then O B. तो इन दोनों को ज्वाइन किया तो एक साइड बन रही है हमारे पास ये ए बी, है ना। तो ये जो ओ ए बी बना, ये ओ ए बी क्या बन गया, एक ये एक ट्राइंगल नहीं बन गया, है ना। तो आप बोल सकते हैं इसका आंसर करते वक्त कि in triangle O A B दो साइड्स का हम रेफरेंस क्या दे सकते हैं, sum of two sides of a triangle is always greater than the third side, है ना। सो, यहाँ पर क्या आ जाएगा, O A plus O B का एडिशन क्या आना चाहिए, ग्रेटर आना चाहिए किससे, ए बी से, है ना। तो ये हमारे पास इसका आंसर हो गया, ठीक है। अब वो आगे क्या कह रहा है, write two other similar statements, कुछ इसी तरह की स्टेटमेंट हमें और लिखनी है, एंड सो that ऐसी कोई सिचुएशन, ठीक है, हमें वो बनानी है। तो अब ऐसा करते हैं, जैसे हमने ओ ए ओ बी यानी कि ओ ए बी ट्रायंगल पे काम किया, ऐसा ही काम हम किसी और ट्रायंगल पर करते हैं, ठीक है। देखिए ये रफ करनी मुश्किल हो जाएगी थोड़ी सी, देखते हैं हो जाएगा क्या। ठीक है, देखिए इस बार हम ट्राई करते हैं ओ सी को ज्वाइन करें तो एक बन जाएगी हमारे पास ये, बी सी को भी ज्वाइन कर दिया। तो अब हम कौन से ट्रायंगल पे काम करें, इसको मैं इक्वेशन इन इक्वेशन वन बोल देता हूँ। अब हम काम करते हैं in triangle O B C पर, ठीक है। तो इसमें भी ओ बी और ओ सी का एडिशन, दो साइड का एडिशन क्या होगा, हमेशा तीसरी साइड बी सी से बड़ा होगा, इसको टू बोल देते हैं, ठीक है। अब ऐसा करते हैं कि एक तो ओ ए को ज्वाइन कर लेते हैं, ओ सी को कर ही रखा है, और ए सी, ठीक है, ये ट्रायंगल बाकी था, सो इस पर भी काम कर लिया। अब इस पे भी लिख देते हैं in triangle O A C, so O A और ओ सी का एडिशन तीसरी साइड ए सी से क्या होगा, ग्रेटर होगा। अब हमने इनइक्वलिटी को आपस में ऐड किया था पीछे कोई किसी क्वेश्चन में, है ना, तो वैसा ही काम यहाँ करेंगे, adding one two and three. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखिए लेफ्ट साइड में लेफ्ट साइड ऐड हो जाएगी ओ ए ओ बी, मैं इसको, इसको और इनको इनको आपस में ऐड करने वाला हूँ। फिर O B plus O C plus O A plus O C, है ना, और फिर सब में देखिए सेम साइन है, तो वही सेम साइन मैंने यहाँ लगा दिया। अब इनके राइट साइड इनको आपस में ऐड कर रहा हूँ, क्या क्या है, A B plus B C plus C A या ए सी, कुछ भी लिख दीजिए। अब ये देखिए O A plus O A two O A, O B plus O B two O B, है ना। In the same way O C plus O C two O C greater than क्या चल रहा है, A B plus B C plus C A, ठीक है। अब ये देखिए लेफ्ट साइड में तीनों में टू टाइम है तो टू कॉमन ले सकते हैं, क्या बचेगा, O A plus O B plus O C greater than A B plus B C plus C A. अब ये जो टू मल्टीप्लाई में है वो दूसरी तरफ जाकर क्या करेगा, डिवाइड करेगा, बिल्कुल उसी क्वेश्चन की तरह ही पीछे हम शायद से फोर्थ क्वेश्चन में करके आए थे या थर्ड में था। तो देखिए यही तो प्रूव करना हमें, O A plus O B plus O C is greater than half of the three sides, है ना। तो ये था हमारा last question, sixth question, yes. तो इसी के साथ हमारी थर्ड एक्सरसाइज हो जाती है कंप्लीट। होपफुली आपको ये एक्सरसाइज पसंद आई होगी, समझ आई होगी बेसिकली, और कंटेंट अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें ताकि उनको भी कुछ ना कुछ फ़ायदा हो। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि कंटेंट कैसा लगा है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ।